हेलो दोस्तों, आज हम दो कच्चे आलू से बेहद ही अलग तरीके का स्नैक्स बना के तैयार करेंगे। आपने आलू के स्नैक्स बहुत तरीके से बनाए होंगे, लेकिन आज जो मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ वो बेहद ही अलग है और बन जाने के बाद बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत ही टेस्टी। जब आप इसे खाएंगे तो समोसे और पकौड़ियाँ खाना भूल जाएंगे। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है दो कच्चे आलू, जिसको मैंने अच्छे से छिल लिया है और धो लिया है। अब इसे हम कद्दूकस कर देंगे। तो मैं कद्दूकस कर रही हूँ, तो इसी तरीके से दोनों आलू को हमें कद्दूकस कर लेना है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी कटोरी बेसन और फिर उसी कटोरी से हम डालेंगे सूजी। तो मैंने सूजी को पहले से ही फुला के रख दिया था ताकि मैं जल्दी से बना सकूं। अगर आप बिना फुलाए रखे हैं तो आपको पाँच से दस मिनट इसे छोड़ना होगा ताकि सूजी जो है अच्छे से फूल जाए। उसी कटोरी से हम डालेंगे हरा मूंग और चना, जिसको मैंने पहले से ही अंकुरित करके रखा हुआ था। अगर आपके पास हो तो डालें, नहीं तो फिर आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो अब इसमें हम डालेंगे एक कटा हुआ बारीक प्याज और फिर दो बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार लें। थोड़ा सा हम डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और फिर इसमें हम डालेंगे छोटी चम्मच से भी कम भुना हुआ जीरा का पाउडर और छोटा चम्मच से कम फिर हम डालेंगे हल्दी पाउडर और फिर हम डालेंगे उसी चम्मच के नाप से हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करते समय हमें ध्यान देना है कि अगर पेस्ट गाढ़ा लग रहा हो तो थोड़ा और पानी डाल सकते हैं और थोड़ा सा लिक्विड इसे कर सकते हैं। तो मेरे को थोड़ा गाढ़ा लगा तो मैं थोड़ा सा पानी डाली हूँ और इसे फिर से मिक्स कर दे रही हूँ। तो इसी तरीके से तरीके से सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। तो मैंने कर दिया है। अब इसे हम एक तवे में पकाएंगे। तो मैंने उसके लिए एक तवा लिया है जिसमें दो चम्मच तेल डालेंगे और उसे गर्म होने देंगे। अब तेल भी गर्म हो चुका है, उसमें थोड़ा सा हम डालेंगे राई और उसे हम चटकने देंगे। तो अब ये चटक चुका है। अब उस घोल को हम इसमें डालेंगे और इसे चलाते हुए हम थोड़ा पका लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। अब देखिए चलाते चलाते ये जो है पकने लगा है और गाढ़ा होने लगा है। तो इसी तरीके से हमें इसे पका लेना है। अब ये पक चुका है। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो प्लेट में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और उसे हम सभी जगह फैला देंगे ताकि ये नीचे से ना चिपके। तो मैंने फैला दिया है। अब इसे हम इसके अंदर डालेंगे और उसे भी हम अच्छे से फैला देंगे।
तो मैंने इसे अच्छे से फैला दिया है। अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे ताकि हम इसे अच्छे से कट कर सकें। तो ये ठंडा भी हो चुका है। अब इसे हम कट कर देंगे। तो इसे मैं स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। आप अपने पसंद के हिसाब से इसे कट कर सकते हैं। तो मैंने इसे काट लिया है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बनके ये तैयार हुआ है। तो इसी तरीके से हमें काट लेना है। आप इसे दो से तीन दिनों के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब आपका मन करे तब आप इसे फ्राई करिए और खाइए। अब इसे हम तवे में फ्राई करेंगे। आप चाहे तो आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैंने तवे पे तेल डाल दिया है। अब इसे हम डाल देंगे तवे पे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। तो मैंने सभी टुकड़ों को डाल दिया है। जब ये एक तरफ से पक जाएगा तब हमें इसे पलट देना है दूसरी तरफ पकने के लिए। तो अब ये एक तरफ से पक चुका है। अब इसे हम पलट देंगे दूसरी तरफ पकने के लिए। इसी तरीके से हमें उलटते पलटते हुए इसे फ्राई कर लेना है। ये दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुका है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही सुनहरा कलर आया है। तो अब इसे हम सर्व कर देंगे। है ना बहुत ही बढ़िया स्नैक्स की रेसिपी। तो आप सभी भी इसे ट्राई ज़रूर करें। तो मैंने इसे सॉस के साथ सर्व किया है। तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हाँ, अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं और एक नई वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।